आम आदमी पार्टी वर्सेस मोदी सरकार, लगातार बार बार यही मुद्दा देखा जा रहा है क्योंकि चुनाव का दौर शुरू हो चुका है और इस सिलसिले में आप देखेंगे कि किस तरह मोदी सरकार एक बार फिर आम आदमी पार्टी पर हमलावर होती हुई दिखाई दे रही है। दरअसल मुद्दा होता है कि यहाँ पर मोदी के खिलाफ, पीएम नरेंद्र मोदी के खिलाफ एक पोस्टर लगाया जाता है पूरी दिल्ली में, देश बचाओ मोदी हटाओ। तो ये मोदी हटाओ का नारा जिस तरीके से देखा जाता है कि खुद भारतीय जनता पार्टी की तरफ से कहा जाता है कि मोदी लाओ, घर घर मोदी, हर हर मोदी के भी नारे लगाए जाते हैं। यहाँ पर आप देखेंगे जब इसी के विरुद्ध जब मोदी हटाओ की बात की जाती है तो भारतीय जनता पार्टी को कितनी मिर्चें लगती है कि वो सीधे तौर पर बिना जानकारी लिए आम आदमी पार्टी पर निशाना साधती है। और इसी निशाने को स्पष्ट करने के लिए Sanjay Singh यहाँ पर बोलते हुए नजर आते हैं। Sanjay Singh जमकर भारतीय जनता पार्टी पर हमलावर होते हुए दिखाई देते हैं। मुद्दा होता है पोस्टर वॉर का, पोस्टर के जरिए पीएम नरेंद्र मोदी की आलोचना, लेकिन उस पोस्टर पर कुछ भी जिक्र ना होना कि ये कहाँ से लिया गया है, कहाँ बनवाया गया है और किसने ये पोस्टर लगवाया है। लेकिन यहाँ पर आप साफ तौर पर देखेंगे कि सीधे तौर पर भारतीय जनता पार्टी आरोप लगाती है कि आम आदमी पार्टी के नेतृत्व में ये पोस्टर लगवाए गए हैं, लेकिन Sanjay Singh कुछ और ही बोलते हुए नजर आते हैं। हम आपको बताएंगे, उससे पहले नमस्कार, मैं नाज़मीन खान और आप देख रहे हैं SPN9news। दरअसल Sanjay Singh एक पोस्टर दिखाते हुए, वही पोस्टर दिखाते हुए बोलते हैं कि इसमें कहाँ लिखा गया है कि ये आम आदमी पार्टी की तरफ से दिखाया गया है। Sanjay Singh एक ऐसे शख्स हैं जो सामाजिक कार्यकर्ता भी हैं, आम आदमी पार्टी से भी हैं और एक राज्यसभा सांसद भी हैं। वो लगातार उन मुद्दों पर बोलते हैं जिस पर मोदी अपने आप से मौन व्रत धारण कर लेती है। मुद्दा होता है gautam adani का, अब मुद्दा है मोदी हटाओ का। अब चुनाव से पहले दिल्ली में अपने आप को मजबूत करना है, लेकिन Sanjay Singh ने साफ तौर पर जाहिर कर दिया है कि ये सरासर गलत है, ये आरोप लगाना कि आपने बोल दिया कि ये पोस्टर है। उस पोस्टर को देखेंगे जब आप, आपको भी लगेगा कि इससे कहाँ जाहिर होता है कि आम आदमी पार्टी ने लगाया है। ऐसे पोस्टर दिल्ली में ही नहीं, Sanjay Singh कहते हैं ऐसे पोस्टर तो तमाम राज्यों में लगेंगे, तो क्या आप आम आदमी पार्टी की सरकार को घेरेंगे? अब ऐसे में Sanjay Singh ने साफ कर दिया है कि आम आदमी पार्टी का इसमें कोई हाथ नहीं है और ऐसे में भारतीय जनता पार्टी फिर से एक बार झूठ बोलती हुई नजर आ रही है और झूठ बोलो की राजनीति कर रही है। Gautam adani पर वो नहीं बोलती हैं, चुप्पी साध लेती हैं, किरण पटेल पर वो चुप्पी साध लेती हैं, लेकिन जब यहाँ पर मोदी पर हमला होता है तो वो आम आदमी पार्टी पर तेज हो जाती हैं। तो इन्हीं सभी मुद्दों को लेकर Sanjay Singh ने स्पष्ट कर दिया है कि यहाँ पर सरासर झूठ की राजनीति की गई है। अब इस मुद्दे को लेकर आपका क्या कहना है कमेंट में ज़रूर बताएं। मुझे दीजिए इजाज़त और देखते रहिए SPN9news। धन्यवाद।